Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is another video. तो आज हम सीखेंगे how to use scientific calculator in numerical analysis या बीएससी थर्ड ईयर या इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, किसी भी उसमें uh, हमें scientific calculator का यूज़ आना चाहिए। तो मेरे पास है ये कैसो का scientific calculator, मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो मेरे पास ये वाला scientific calculator है कैशो का F X eighty two M X, और ये सेकंड एडिशन है। आप कोई सा भी कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कैशो के कैलकुलेटर बहुत अच्छे होते हैं, आप देख सकते हैं इसे। तो ये कैलकुलेटर है। देखिए सबसे पहले हम इसे ऑन कैसे करते हैं। यहाँ पर इन राइट हैंड साइड हमें ऑन का बटन है, तो प्रेस ऑन, ओके ऑन हो गया। देन अगर हमें स्विच ऑफ कैसे करना है, in switch off shift plus A C, तो हमारा कैलकुलेटर ऑफ हो जाएगा। मीन्स ऑन कैसे करेंगे, ऑन, देन ऑफ कैसे करेंगे, शिफ्ट प्रेस ए सी, तो हमारे कैलकुलेटर ऑफ हो गया। तो ऑन ऑफ आप सीख चुके हैं, देन प्रेस ऑन। अब यहाँ पर देखिए मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हुए हैं जिससे मैं आपको इजीली समझा सकती हूँ कि हाँ इनकी वैल्यू किस तरह से फाइंड आउट की जाएगी। अगर हमारे पास किसी क्वेश्चंस में अगर ये वैल्यूज़ आती हैं तो हम इसे बाय कैलकुलेटर कैसे सॉल्व करें। देखिए जैसे फर्स्ट मैंने लिया है साइन एक्स, तो sine x sine ten plus sine five. अब हमारे कैलकुलेटर में हमें यहाँ पे bold letter in a white, जो वाइट वाले हैं ना नीचे जो इन पर लिखे हुए हैं, सिर्फ ये देखना है। यहाँ पर साइन कोस टेन सभी वैल्यूज़ देखी हुई हैं। इसकी जो येलो वाले, येलो एंड रेड पे लिखा है वो नहीं, हमें सिर्फ सिंपल साइन जो क्वेश्चन में हमें बताया गया है वैसे ही। तो यहाँ पे साइन है तो प्रेस साइन और टेन, तो टेन देखिए प्रेस साइन करा, फिर टेन, उसके बाद प्लस साइन फाइव, तो साइन कहाँ पे हमारे पास, यहाँ पर साइन और फाइव और इज इक्वल टू, ये इज इक्वल टू है तो हमने इसको प्रेस करा, हमारे पास आंसर आ जाएगा माइनस के one point five zero two nine four five three eight six. तो ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है। और सेकंड में हमें वैल्यू फाइंड करनी है, जैसे कि साइन हाइपरबोलिक एक्स, तो साइन हाइपरबोलिक एक्स की वैल्यू किस तरह से फाइंड करेंगे। अब जैसे ये वैल्यू हमने फाइंड आउट कर दी, उसके बाद इसे ए सी पे प्रेस करेंगे तो हमारे पास नॉर्मल हो जाए। Thank you for watching my video. Second है हमारे पास साइन हाइपरबोलिक एक्स, तो साइन हाइपरबोलिक एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड आउट होती है, तो जहाँ पर भी हाइपरबोलिक फंक्शन में आ जाए तो उसकी वैल्यू देखिए हम कैसे फाइंड करेंगे। हमारे पास जैसे कि suppose sine hyperbolic two plus sine hyperbolic three, तो जहाँ पर भी हाइपरबोलिक आ जाए, अब यहाँ पर देखिए हाइपर यहाँ पर कैलकुलेटर में हाइपर लिखा है तो सबसे पहले हाइप इसको प्रेस करेंगे, देन साइन की बोला है, साइन हाइपरबोलिक, फिर साइन को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे देखो कैलकुलेटर में आपको शो हो जाएगा साइन हाइपरबोलिक, ठीक है। और टू है, प्रेस टू, फिर प्लस करेंगे, फिर अगेन है साइन हाइपरबोलिक थ्री। तो क्या करना है, सबसे पहले हाई प्लस हाइप के बाद साइन और थ्री, ठीक है। हमारा क्वेश्चन यहाँ पे फिट हो गया। इज इक्वल टू करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा thirteen point six four four seven three five three four, means thirteen six four four seven four, ठीक है। तो मैंने इससे आंसर को यहाँ तक लिख दिया for the five decimal place तक। सेकंड देन थर्ड देखते हैं। थर्ड है हमारे पास कॉस एक्स। अब जब कॉस एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए कहेंगे तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, जैसे कि cos five plus cos two. तो यहाँ पे देखिए पहले तो हम इसको एकदम नॉर्मल कर देंगे एसी से, उसके बाद कोस, तो कॉस फिर five, press five plus then simple cos then two is equal to press करेंगे तो हमारे पास आंसर आया माइनस के zero point one three two four eight four six five one. इतना बड़ा हमें नहीं लिखना, तो हम answer minus zero point one three two four eight तक मैं इसका आंसर लिख रही हूँ, ठीक है। देन अब हमें फोर्थ में बताना है कि कोस हाइपरबोलिक एक्स मीन्स अगर कहीं हाइपरबोलिक आ जाएगा इन फंक्शन ऑफ कोस तो इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो प्रेस ए सी, इसको पूरा नॉर्मल फॉर्म में ले आएंगे। तो जैसे ही हमने साइन का फाइंड करा था तो हाइप फिर कॉस, तो आगे कॉस हाइपरबोलिक लिखा हुआ है, ठीक है। अब कॉस हाइपरबोलिक सिक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, सिक्स फिर प्रेस करेंगे प्लस, उसके बाद फिर से कॉस हाइपरबोलिक सेवन, तो हाइप और कॉस और सेवन, ठीक, और इज इक्वल टू, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा seven five zero point zero three two six seven one three. Means इसमें हम इसका आंसर लिख देंगे seven five zero point zero three three. मैंने राउंड ऑफ फिगर करके इतना आंसर इसका लिख दिया है। ज़्यादा बड़ा आंसर नहीं लिखना, सिर्फ मैक्सिमम पॉइंट के बाद टू या थ्री डेसिमल प्लेस तक हम इसे ले सकते हैं। देन अगेन फाइव फाइव देखते हैं हमारे पास क्या है, लॉग एक्स। कहीं लॉग एक्स आ जाएगा तो उसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, जैसे कि log five plus log ten log seven log eight, इन सब की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो फिर से पहले हमें इसे एजी इसको एकदम नॉर्मल फॉर्म में लेके आना है, उसके बाद लॉग। अब देखिए यहाँ पर भी सिंपल लॉग लॉग की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी, तो हमें लॉग सिंपल लॉग की वैल्यू इनसे फाइंड आउट होगी, ठीक है। अब इन ये देखते हैं ये क्या है। यहाँ पर हमारे पास इन लॉग के जस्ट बराबर में दिया, तो अगर सिंपल लॉग लिखा है, सिंपल लॉग मीन्स ऐसे लॉग लिखा है, तो इसके लिए हमें यहाँ इसे लोग पर नहीं जाना, यहाँ इन, इसका मतलब है लोग की वैल्यू फाइंड आउट करना। तो हम प्रेस करेंगे इन। अब फाइव है तो फाइव प्लस देन इन, फिर सिक्स, इनका मतलब सिंपल लोग, जैसे कि ये अभी बताऊंगी आपको कि लोग टेन की, जैसे कि इस वाले लोग का मतलब क्या है। तो ये ये है, जब हम सिक्स पे आएंगे तो इस, तब मैं आपको बताऊंगी कि इसके, इस लोग का मतलब क्या होगा, ठीक है। तो जैसे कि log five plus log six की वैल्यू फाइंड आउट करी थी, तो press in, then five plus फिर इन सिक्स, ठीक है, इज इक्वल टू करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा three point four zero one one nine seven three eight two, means three point four zero one one nine seven, ठीक है। अब हम देखो सिक्स में देखते हैं लोग टेन एक्स, जहाँ पर लोग टेन एक्स आ जाएगा। अब पहले तो उसे एसी मीन्स नॉर्मल कर देंगे। अब लोग जहाँ पर भी, ये ध्यान में रखना है, जहाँ पर भी लोग टेन हो तो वहाँ पर वैल्यू फाइंड होगी लोग से, जहाँ पर भी लोग लिखा होगा, ओके। अब यहाँ पे ये देखो लोग हमारा लिखा है यहाँ, मीन्स लोग टेन एक्स। अब यहाँ पे लोग टेन की वैल्यू क्या है, two, means log ten two पर हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो sim press log then two is equal to कितनी वैल्यू होती है, zero point three zero one zero three, okay. Then ऐसे ही देखो सेम याद रखना, लोग टेन एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमें पहले से नॉर्मल कर देते हैं लोग, फिर two is equal to zero point zero. ऐसे ही अगर लोग टेन, मेरी बात को ध्यान से सुनिए, जहाँ लोग टेन बोल रही हूँ इन अ सफिक्स, जैसे कि लोग टेन सिक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो इज इक्वल टू प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। इसे नॉर्मल कर देते हैं। अब कहीं पे हमारे पास सेवन में e raise to the power x means e की पावर में कुछ वैल्यूज़ दी होती हैं, उसके फाइंड आउट करना है। तो देखिए e raise to the power two है जैसे कि, तो हमारे पास यहाँ पर पहले वाइट फंक्शंस को देखते हैं, इसमें कहीं पर भी ई नहीं लिखा हुआ। जब येलो वाले, जो येलो में फंक्शंस लिखे होते हैं उसके लिए हमें सबसे पहले शिफ्ट को प्रेस करना पड़ता है। तो हमारे पास इनके ऊपर ई एक्स लिखा हुआ है येलो से, तो हमें प्रेस करना पड़ेगा पहले शिफ्ट, उसके बाद इन। तो ये देखिए इस तरह से आगे हमें e raise to the power क्या है टू, तो प्रेस टू और इज इक्वल टू, तो आंसर आ गया है seven point three eight nine zero five six zero nine nine. तो मैं इसको शॉर्ट में लिख देती हूँ सेवन पॉइंट थ्री, ठीक है, एट नाइन ज़ीरो फाइव, ठीक। अब ऐसे ही अब सिंपल अकाउंट मतलब इसको पूरा नॉर्मल कर दिया। अब एक बार आपको और बता देती हूँ, जैसे कि हमें जहाँ येलो है उसके लिए हमें सबसे पहले शिफ्ट और ई एक्स इनको दबाएंगे, क्योंकि इसके ऊपर वाले अक्षर पर लिखा है ई एक्स की वैल्यू। तो हमारे पास e raise to the power two की वैल्यू हमने ये फाइंड कर ली। इसी तरह हम सिक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा four zero three point three two eight seven nine three seven. Press is equal to. अब यहाँ पे देखिए स्क्वायर्स में वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मीन्स टू स्क्वायर आप लोग जानते हैं क्या होता है, फोर प्लस अब सिक्सटीन का स्क्वायर, जैसे कि नहीं पता कि हाँ सिक्सटीन स्क्वायर, अब देखिए प्रेस सिक्सटीन, तो प्रेस करना है सिक्सटीन। अब यहाँ देखिए ये लिखा है वाइट में एक्स स्क्वायर, तो square is equal to two five six, two five six. अब एट का स्क्वायर ऑब्वियसली आप सब जानते हैं, या कोई नहीं जानता तो उसको देख देखते हैं, हम इसे पहले नॉर्मल कर देंगे एट और एक्स स्क्वायर है तो square is equal to sixty four. ठीक है, अब इनको हमें क्या करना है, प्लस करना है, तो प्लस प्लस करेंगे क्या है, four plus two five six plus sixty four is equal to three two four. ठीक, तो थ्री टू फोर। अब क्यूब्स में थ्री का क्यूब क्या होता है, अब ज़्यादातर जैसे कि नहीं जान पाते हैं हाँ क्यूब्स की वैल्यू, तो देखिए प्रेस थ्री और एक्स क्यूब हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है, एक्स क्यूब यहाँ लिखा हुआ है, तो प्रेस these cube हो गया थ्री क्यूब। अब पहले तो मैंने इसमें क्या करा, अलग अलग वैल्यूज़ को लिखा और उसको फिर प्लस करा। अब इसमें इस पूरी इक्वेशन को एक साथ प्लस कर सकते हैं। देखिए थ्री क्यूब, फिर साइन क्या है बीच में प्लस का प्लस, फिर फोर क्यूब तो प्रेस फोर और एक्स क्यूब यहाँ पर लिखा है तो क्यूब, ठीक है, फिर प्लस सिक्स क्यूब, सिक्स का भी एक्स क्यूब तो cube is equal to answer क्या है थ्री जीरो सेवन। अब हमें रूट्स फाइंड आउट करना है, जैसे कि रूट फाइव की वैल्यू क्या होगी। अब यहाँ पे देखिए रूट का साइन है तो प्रेस रूट, then उसके बाद फाइव, रूट फाइव की वैल्यू होगी two point two three six zero six. ठीक है, आप इसी तरह से और सभी रूट्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। अब आ रही है टेन एक्स, वो टेन इनवर्स एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने की। जहाँ पर टेन इनवर्स एक्स लिखा होता है उसकी वैल्यू किस तरह से फाइंड आउट करी जा सकती है। अब यहाँ पे देखिए टेन इनवर्स, अब टेन इनवर्स यहाँ पर ना आप ध्यान से देखिए तो येलो में लिखा है। अब येलो में लिखा है तो मतलब टेंस के ऊपर लिखा है येलो में, और येलो के लिए सबसे पहले हमें क्या दबाना पड़ता है, शिफ्ट। तो प्रेस करेंगे शिफ्ट, शिफ्ट, एक मिनट, यहाँ आ जाएगा, ऊपर लिख जाएगा शिफ्ट और फिर टेन, तो टेन दबाएंगे, ठीक है। तो टेन इनवर्स, अब टेन इनवर्स किस पे वैल्यू फाइंड करनी है, फाइव पर, तो five is equal to one point three seven three, ठीक। अब उसके बाद सिंपल पहले।